दोस्तों पहले का जो जमाना था वो बहुती सीधे साधे लोगों का हुआ करता था अब की तरह लोग चंड चलाक नहीं थे हलाकि उस दोर में भी कुछ लोग थे जो बहुती जादा खुराफाती थे उसी के बारे में आज की जो कहानी है वो होने वाली है उससे पहले मैं आप आपको बता दूँ एक फिल्म थी लापता लेडिज उसमें भी कुछ एसे ठगी का मामला है जो आपको मैं बताना चाहूंगा एक लड़के की शादी होती है और शादी होने के बाद में वो अपनी सुस्राल को पहली बार जा रहा था और जा रहा था वो ट्रेन से उस दोर म पहला था जहांपर उनको उतरना था दूला जो था वह समान को लेता है भैंड की ओर की होती है दोस्तों इसी तरह की कहानी हम आपको सुनाने जा रहा है और यह कहानी राजिस्थान के जोधपुर गीने‡ जोतपूर में 1985 का दोर था एक दुलहन जिसका नाम सवीता होता है और सवीता कालपनिक नाम है दुलहन की शादी 1981 में मनोज नाम के लड़के से हो जाती है अभी तक लड़की की विदाई नहीं हुई थी जिसको हिंदु लोगों में गोना बोलते हैं वो गोना नहीं हुआ था रात के साड़े 9 बजे का वक था दुलह अपने सुसराल में पहुचता है और खटखट आता है वहाँ पर और वहाँ से आवाज आती है कि कौन तबी दुलह केता है कि मैं मनोज हूँ और वाड मेर से आया हूँ तबी दर्वाजा खोल दिया जाता है कि दामाज जी आ गए है सासुमा भी खुश हो जाती है और जो दुलहन की सवीता वो भी खुश हो जाती है दुलहन की चाची थी वो भी खुश हो जाती है अब देखने वाली बात यह है जब मनोज सुसराल में पहुचता है तो उसके सुसर या फिर साले या फिर चचेरे साले कोई भी घर पर नहीं था सिर्फ लेडिस थी जिसमें लेडिस में उसकी बीवी सवीता और उसकी चाची और उसकी सासुमा होती है अब दामाज जी ससराल में पहली बार आये थे तो बहुती अच्छी तरीके से उनका सम्मान होता है नाश्ता वगेरा होता है बहुती इज़त मिलती है उनको और जब सवीता उनके सामने आती है तो वो सवीता से कहते हैं कि आज तुम मेरे साथ ही रुकोगी कमरे में अब सवीता इस बात को अपनी मा से कहती है और मा कहती है कि कोई बात नहीं तुमारा गोना एक ना एक दिन तो होना ही है कोई बात नहीं दामाज जी अगर कह रहा है तो उनकी कुम मान लुक्र Até which supply एंँर हो रही तो पहली बार सुस्राल युels To almost है तो satsße dat बहुत अच्छे तरीके से धो होती है और पूरे शादी का जो जोड़ा था वहır वगेरा पहनने के जूद निगालकर व business थे उसके मानोज सब्गे में पहुंचता है और दर्когоजे को बंकर दिया जाता है और मनोज और सवीता बहुत सारी बाते करते हैं अब बाते वग़रा करने के बाद में वो Wealthy वगरा करने के बाद में वो सबकुछ चला जाता है, कुछ दिन गुजर जाते हैं, करीब एक महीना गुजरने के बाद में राजेश फिर से अपनी सुसराल एक बार ओर आता है, राजेश दर्वाजा खट खटाता है, राजेश के जो सुसर थे वो दर्वाजा खोलते हैं और वो पैचान लेते हैं कि दामाजी आ ग कमरे में रुकते हैं और वो दुलन की तरह तयार बेढ़ी थी और जैसे ही राजेश कमरे में पहुंचता है और दुलन का गुंगट उठा कर देखता है तो राजेश को सवीता जैसे ही देखती है और देखती ही चली जाती है और बहुत जादा डर जाती है डर के मारे बेहोश हो जाती है अब राजेश अपनी सासु मा को बुलाता है और कहता है कि देखना ये सवीता कैसे बेहोश हो गई इसकी तवित कैसे खराब हो गई तभी राजेश अब कमरे से बाहर आ जाता है उसके बाद में सवीता की मा पानी के छीटे मारती है सवीता के मुँँपर वो थोड एक घटना को अंज्याम देने की कोशिश की जाती है साजिश की जाती है पिर वही चवर दूलाभ बनकर एक घटाता आता है और खटखटाने के बाद में दर्वाजा खोल दिया जाता है, वो अंदर पहुंचता है और बताता है कि मैं आपका जमाई हूँ, लेकिन देखने वाली बात यह है कि वो जो चोर था वो बहुती जादा शातिर था, वो उसी घर में जाया करता था, जिस घर में आदमी नहीं हो कि यह हमारा दमाद नहीं है, यह कोई बहरूपिया है, अब परिवार के लोग उसको पकड़ लेते हैं, और पकड़ने के बाद में बहुत जादा मारते हैं, और मोकाई वारदात पर पुलिस को बुला लेते हैं, पुलिस उसको पकड़ कर थाने ले जाती है, अब उसके खि पुरी कहां की, क्यों की, कैसे गया था, अब पुलिस उस पर सक्ती करती है, सक्ती करने पर वो सारी बाता पुलिस को बतायता है, और वो पुलिस को ये भी बताता है, कि उसने अब तक 2500 दुलनों के साथ में स्वागरात मनाई है, अब देखने वाली बात ये है, कि किसी ने भी उसके उपर अब तक रेप का मुकदमा नहीं लिखवाया था उसके उपर आब तक 19 मुकदमे लिखे गए थे वो भी चोरी के अब चोरी के मुकदमे थे तो कोई खास लंबी सजा उसको नहीं मिली थी सन 2016 आजाता है और एक लाश मिलती है ये लाश लाश मिलती है वाडमेर जिले का एक गाउं होता है खरिया खोर्थ वहाँ पर उसकी एक लाश मिलती है सबी लोग उसको आसानी से पहचान लेते हैं कि यह तो जीयाराम जाट है पुलिस उसका पोस्मार्डम कराती है तो पता चलता है कि उसके जो गुर्दे हैं वो फैल हो कैसे लगी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करने क्योंकर नई से नई वीडियो और अच्छी से अच्छी वीडियो आपके नियाम लाते रहेंगे